जैहिन सातियों स्वागर थे आपका Self Study Classes with Sumit Gen YouTube Channel में दो तो आज का वीडियो स्टार हो चुका है और आज फिर हम आपको ऐसी funny trick के माध्यम से बताने वाले हैं हिंदी साहित में आपने देखा होगा कि Net exam, PGT exam, TET exam, किसी भी exam में साहत्यकारों के उपनाम पूछे जाती हैं । अब इनको याद करना बहुत कठन बात होती है लेकिन आज पूरे याद हो जाएंगे तरह से ठीक है तो पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है दोस्तों और इसके पहले हिंदी साहत के टिर्की वीडियो बहुत सारे अपलोड हो चुके हैं तो उनको जरूर देखना है ठीक है और जो भी हमारे नए साती है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दवाना है और आपको दोस्तों एक बहुत ही प्यारा अपना वाट् से जोड़ने के लिए आपको इस पर मैसेश करना है आपको त्रंत ग्रोफ की लिंक मिल जाएगी और आप बाट्सों ग्रोफ में जोड़ जाएंगे ना तो इस्टार करते हैं आज का ये वीडियो बनी रहे वीडियो के अंतर तक दोस्तों आप से पहले टेस्ट करवाया जा आता है तो दो सेकंड आपको दिए जाते हैं तब आपका बिलकुत सही आंसर क्या होजाएगा दोस्तो कहां गया गया तो याद रख लेना गया से हो जाएगा गया पर साथ सुकल सनेही और इनका उपनाम होगा तिरसूल तिरसूल गया ठीक है याद रख लेंगे कभी-कभी इनका सनेही भी उपनाम है तिरसूल भी उपनाम है ठीक है यसे याद रखना है दोस्तों अंगला बताना है मैतली सरन गुप्त का उपनाम क्या है मैतली सरन गुप्त चार बिकल्प हैं दो सेकेंड में आपको उत्र बताना है मैतली सरन गुप्त दोस्तों इनको राष्ट कभी कहा जाता है एक वार है ना अब राष्ट कभी कहा जाता है दोस्तों तो आप ऐसा नहीं समझते कि बहुत बुजुर्ग होंगे है ना रास्ट कभी है बहुत कोछ इनने हिंदी सायत के लिए किया होगा इसलिए रास्ट कभी कहा जाता है यह बहुत बुजुर्ग होंगे जो बुजुर्ग हो जाते हैं जिने रास्ट कभी कहा जाए है ना तो उने हम क्या बोल देते हैं दद्दा क्या हैं ददद्ध είναι यानि कि आपका बिलकुल 20 नम्र सई हो जाएगा दोस्तों यह चीज याद रखनी है मैद такое जो up नाम है वो क्या है वह ददद्ध ददद्ध यानि कि 8 मरापका बिलकुल सभी हो जाएगा और इनका एक नाम और पूफा गया था दोस्तों PGT चलए अग्जाम में पूच लिया गया था कि मधुप किसका उपनाम है तो याद रख लिना मेधius लंगुप्त का नाम ददद्डाभी है यह ना उपनाम और मधुप भी है ये दोनौ नाम याद रखना है ये दोनों पूछे जाती है इनके ठीक의 अंगला बताना जगनादास रतनाकर का उपनाम क्या है जगनादास रतनाकर बहुत ही बढ़िया है दोस्तों तो बताना है चार विकलपापकी सामने है जडिया, कोकिल, जकी, कैनका कभी तो जगनात दास रतनाकर का जो उपनाम है वो क्या हो जाएगा जकी क्या नाम है जकी आपको पता है जासे जगनात दास रतनाकर और जासे आपका क्या हो जाएगा जकी बहुत ही बढ़िया है कई बार एक्जाम में पूछा गया है अधिकांस लोगों को तो पता भी होगा मैंने कई बार आपको बताया है तो जकी यानी सानम मर आपका क्या हो जाएगा बिलकुल सही हो जाएगा अब अंगला दोस्तो है आपका केदारनात अग्रबाल का उपनाम क्या है केदारनात अग् गंटों बैटते थे, कैसे बैटते थे? घंटों बैटते थे और केन नदी का बिलकुट सुंदम और मनुरम जो दरस है उसको देखते थे, इसलिए साहत्त कारवन ने इनका अपनाम रख दिया केन का कभी, बोले केन नदी के किनारे जाके बैटते थे, तो इनने कहने लगे क्य कैन का कभी, किसे, केधार नात अग्रवाल, कैनी कि जो आपका बिकल्प नमबर D है, वो बिलकुँ सही हो जाएगा, अंगला है दोस्तो, नंददास का उपनाम क्या है, नंददास, चार बिकल्ब हैं, जड़िया, कोकिल, कलपना का लडला, या फिर कलाधर, क्या है उपनाम, नंददास का उपनाम क्या है नंददास चार विकल्फ हैं दोस्तों और जल्दी से आपको बताना है आपने देखा होगा कभी कभी दोस्तों नंद मतलब क्या होता है जब बहु अपनी सस्राल जाती तब उसे नंद मिलती है क्या मिलती नंद एक बार क्या आपने देखा होगा कि नंद बहु की बहुत लडाई होती रहती है एक बार क्या हुआ कि जब लडाई हुई तो नंद ने क्या किया जड़ दिया ठपर जड़ दिया तो नंद दास को जड़ दिया तो जड़िया कभी ठीके याद रखना जड़िया है ना नंददास को कहा जाता जड़िया कभी या इनका उपनाम क्या है जड़िया कभी ठीक है आनम्मर आपका बिल्कुँ सही हो जाएगा अंगला बताना है दोस्तो बिद्यापती का उपनाम क्या है कई बार हमने पड़ा है कि बिद्यापती की रचना है पदलता, पता का पदावली, किर्तिलता, किर्तिपता का ठीक है इनकी रचना है दो अभट में है लता और पता का यानि की कीरती लता और कीरती पता का अभट में हैं पदाबली इनकी काई में हैं मैथली में हैं सबी को पता है ठीक है अब बिद्यापती को क्या कहा जाता है दोस्तों इने कहा जाता है मैथल कोकिल क्या कहा जाता है इनका उपनाम क्या है मैथिल कोकेल अब एक चीज बताना हम बोलते ना किया आपकी आवाज बहुत अच्छी है बिल्कुल कोकेल जैसे है ना अब जिसमें बिद्या होगी वो कैसा बोलेगा बहुत मधुर बोलेगा सुन्दर बोलेगा बिल्कुल कोकिल जैसे बिद्या जिसमें होगी वो कैसा बोलेगा कोकिल जैसे बोलीगा तो बिद्या पती का उपनाम क्या होगा कोकिल कोकिल यानि बानमर आपका बिल्कुल सह हो जाएगा ठीक है ingla बताना दोस्तो समित्रा नंदन पनत का उपणाम क्या है कि समित्रा नंदन 5 का बताना है चार बिकल्प हैं दोस्तो आपने पढ़ा होगा इन्हें प्रकृति का चेटेरा कभी भी कहा जाता है ठीक है और नंद दुलारे बाचपेई ने इसे क्या माना इने मान लिया काई छायाबाद का प्रवर्तक है ना आपने पड़ा है कि नंद दुलारे बाचपेई ने छायाबाद का प्रवर्तक किसे माना तो सुमित्रा नंदन पंत को इला चंद्र जोसी ने चायवाद का प्रवर्टक के से माना जैसंकर प्रसाद को राम चंद्र सुग्ल ने चायवाद का प्रवर्टक के से माना तो मुकुरधर पांडे को ये question आपसे पूछ ले जाते हैं लेकिन यहाँ पर आपको बताना है कि सुमित्रा नंदन पंत का उपनाम क्या है तो इन्हें कहा जाता है दोस्तों कल्पना का कभी क्या कहा जाता है कल्पना का कभी यानि कि सा नंबर जी हाँ दोस्तो, सुमित्रा नंदन पंतर, हम कभी कलपना करते हैं कि मुझे अच्छे मित्र मिल जाए, सू मित्र मिल जाए, कैसे मित्र? सू मित्र मिल जाए, कलपना करके देखो, कलपना करके देखो कि सू मित्र मिल जाए, सू मतलब अच्छे, मित्र मतलब अच्छे मित्र मि यह तो कई बार पूचा गया है दोस्तों मैंने आपको याद भी करवाया है कि अगर आपको कोई कला प्राप्त करनी है कला प्राप्त करनी है तो पहले जाओ संकर जी की पूजा करो है ना फिर आपको क्या हो जाएगी अच्छी बुद्धी आएगी और आप कला प्राप्त कर लेंगे क्या प्राप्त कर लेंगे कला तो जैसे अंकर प्रिसाथ का उपनाम क्या होगा कलाधर क्या होगा कलाधर क्या आपका जो बेकल्प नमबर डी है वो बिलको सही हो जाएगा डी नमबर ठीके अंगला बताना भारतेंदू का उपनाम क्या है भारतेंदू दोस्तों आप बड़ा साहितकार इतना बड़ा साहितकार दोस्तों कि उनके नाम पर ही एक युग का नाम रख दिया गया भारतेंदु योग है ना तो भारतेंदु का उपनाम बताना है और आपको पता होगा दोस्तों कि आज के युग में पूरे बिस्व में जो भारत है वो क्या है कनया है कनया बोले कलियोक का कनया कौन है बिस्तु में तो हमने बोल दिया भारत कलियोक का कनया कौन है तो भारत और भारत से क्या बनेगा भारतेंदू भारतेंदू का अपनाम है कलियोक का कनया यानि कि जो आनम्मर है वो आपका क्या हो जाएगा बिलकुँ सही हो जाएगा हम पूछ ब्रक्ष बैनिपूरी आपने बहुत अच्छी इनकी पड़ी होगी दोस्तों माटी की मूर्तें माटी की मूर्तें एक रचना पड़ी है मैंने आपको याद करवाया था कि लोग माटी की मूर्तों को ब्रक्ष के नीचे ब्राजमान कर देते हैं माटी की मूर्तों को ब्रक्ष के नीचे ब्राजमान करते तो माटि की मूर्ते ब्रक्ष से राम-व्रक्ष बेनिपुरी की रkaई लेकिन इनका उपनाम क्या है दोस्तों मैं आपको बतादू कि जो कलम बनती है कलम आपने देखी वो क्या बनती ब्रक्ष की लकडी से बनती है ठीक है तो राम-ब्रक्ष ब्रक्ष बैनी पुरी का जो उपनाम है वो क्या है कलम का जादूगर एक कलम के जादूगर दे दोस्तों क्या थे कलम का जादूगर अब यहां से बहुत सारी रचना है पूछी जाती है दोस्तों कलम का सिपाही कलम का जादूगर कलम का मजदूर का निफ्यूज नहीं हो ना जादूगर कहा जाता है किसे राम ब्रक्ष बेनी पुरी को, क्योंकि कलम का ही जादू होता है और कलम काई से बनती है, ब्रक्ष से बनती है, अपन लकली काटते उसकी कलम बनाते हैं, तो याद रख ले ना, आनम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा, अंगला है दोस्तो पु पुस्पदंत ने एक गरंथ लिखा महापुराण, और महापुराण में इन्होंने 63 सलाका पुरसों का बरनन किया है, कभी-कभी पूछा जाता है कि निमने मैं से बताईए कि कौन से गरंथ में 63 सलाका पुरसों का बरनन है, तो महापुराण में हैं, है ना, और दोस्तो आपको पता है कि पुस्पदंत ने अपने आपको उपादी दीती अभीमान मेरू की हैना कभी कभी पूछा जाता है निमनमय से बताईए कि किस कभूई ने अपने आपको अभीमान मेरू की उपादी दीती तो वो दीती पुस्पदंत ने इसलिए पुस्पदंत का जो उपना रूमों पर तो अभिमान मेरू पुस्पदंत बी नम्मर आपका बिल्कुत सही हो जाएगा ठीक है है ना माखलाल चत्रुवेदी दोस्तों माखल लग गया यहां पर माखलाल चत्रुवेदी का उपनाम क्या है चार बिकल्ब हैं दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत की प् रखेंगे से एक भारती आत्मा चाहती है कि क्या मिले माखलाल चत्रुवेदी को कहा जाता है एक भारती आत्मा इानि कि आपका सी नम्मर बिल्कुत सही है दिकांस लोगों को बिल्कुल सही पता होगा लेकिन वैसे भी याद कलनें रिभीजन हो जाएगा केसवदास का उपनाम क्या है दोस्तो केसवदास आपने पढ़ा होगा दोस्तो कि केसवदास जी की एक रचना है राम चंद्री का राम चंद्री का इनकी रचना है ये रचना भक्तिकाल भक्तिकाल की रचना है इसलिए केसवदास को भक्तिकाल और रितिकाल दोनों का कभी कहा कहा जाता है और इनकी राम चदरी के जो रचनाय वक्तिकाल की है दोस्तों को पता होगा कि कठन काब है ना बहुत कठिन होता है केस को सुरक्षित रखना केस केस ठीक है तो केस अधास को कठिन काब का प्रेथ कहा ज़ता कई बार पूचा गया है अंगला बताना है दोस्तों राजेंद्र बाला गोस का उपनाम क्या है बंग महिला उपन्यास समराट एक राश्ट्री आतमा या फिर एंद्रियता का कभी राजेंद्र बाला गोस आपने कई बार पढ़ा होगा राजेंद्र बाला गोस का उपनाम क्या है तो क्या है उपनाम क्या है बहुत बढ़िया है ना राजेंद्र बाला गोस इन्हें कहा जाता था बंग महिला है ना यानि कि बंगाल की महिला ऐसे याद रखेंगे, राजंदर बाला गोस कहा की महिला है, बंगाल की महिला, ठीक है, तो राजंदर बाला गोस का उपनाम क्या होगा, बंग महिला, इनको याद रखेंगे, बंग महिला इनने कहा जाता है, बहुत ही बढ़िया है, कई बार पूछा गया है, अंगला बताना कोई बार पूँछे जाते हैं, और इनका एक अधूरा उपन्यास है, मंगलशूत्र, प्रहिम चंद जी का, अधूरा उपन्यास कौनसा है, मंगलशूत्र, और इनके कहा जाता है δोस्तो, उपन्यास वोट वहत्ते है, कौन सा गोदान गोदान उपन्यास है है ना और ये उपन्यास होते हुए भी दोस्तो इसे ग्रामिड जीवन का महाकाब कहा जाता है अगर कभी आप से पूछा जाए निमन मैं से बताईए किस उपन्यास को ग्रामिड जीवन का महाकाब कहा जाता है तो वो कहा जाता है गोदा को यह ना और गोदान उपनियास किसका है प्रेम चंद जी का है ठीक है अंगला बताना है राजा राम सुकल का उपनाम क्या है आपने चाहिए पहली बार नाम सुना हो राजा राम का या किसी ने सुना हो इनका उपनाम क्या है तो दो सेकिन में आप उत्तर चेन करेंगे और आपका बिल्कुश सही हो जाएगा एक रास्ट्री आत्मा एक रास्ट्री आत्मा कहा जाता है दोस्तो राजा राम को किसे कहा जाता है राजा राम को एक रास्ट्री आत्मा कहा जाता है है ना क्योंकि जो भारत का राजा होगा वही तो रास्ट्री आत्मा होगी है ना राजा भारत का राजा होगा वही रास्ट्री आत्मा होगी है ना एक भारती आत्मा एक भारती आत्मा चाहती है कि मुझे माखन मिल जाए एक रास्ट्री आत्मा कौन होगा तो राजा होगा है आपने रचन बहुत सारी पढ़ी होंगी दोस्तों बहुत सारी पढ़ी होंगी दोस्तों गिरजा कुमार माथृ की भी पढ़ी है बोले सामने क्यों हो गिर्जा, सामने क्यों हो गिर्जा, तो मैं बक्त के हूँ सामने किसकी रचना होगी, गिर्जा से गिर्जा कुमार माथुर, अब गिर्जा कुमार माथुर का अपनाम क्या है, तो इनका अपनाम है दोस्तो, एंद्रियता का कभी, एंद्रियता का कभी किस तो यार गिर गई एक्छे ही नहीं होती कोई चीज खाने की पीने की है ना इंद्रियता का कभी गिरजा कुमार माथोर इंद्री क्या हो गई है गिर गई है ठीक है याद रखना और दुसियंत कुमार का उपनाम क्या है दोस्तों दुसियंत कुमार का आपने बहुत सारी चीज के इने गजल संब्राट कहा जाता है. इनकी बहुत सुपर गजलेTech है. इसकी दुसियन्थ कुमारी की. एक कंठ विस्पाई. इनकी एक रचना ए मेंग है殷ना जो हमेसा पूछी जाती है और ये दुसियन्थ कुमारी की से ङद रखना तो दोस्तों मैंने आपको कई बार बनाया है कि इन्हें कहा जाता है अनल का कभी है ना अनल अनल नहीं अनल मतलब होता है अगनी है ना और अनल मतलब होता है बायू है ना याद रख लेना बायू का कभी कहा जाता है, असी रचनाई लिखते हैं, कि मानों ऐसा लगता है, कि हम बायू में उड़ने लगे हैं, इनकी रचनाई पढ़ करके, है ना, अनल, तो इनने कहा जाता है दोस्तो, अनल कभी, है ना, याद रख लेना, अनल कभी कहा जाता है, सबी लोग याद कभीष रोमनी कभीष रोमनी यानि कि जो आपका आनम्मर है वो बिलकुँ सही हो जाएगा कभीष रोमनी कहा जाता है किसे तुलशी दास जी को आनम्मर आपका बिलकुँ सही आंसर होगा है ना और तुलशी दास जी की रचनाए मेंने आपको याद करवाई हैं खंड काब या उपनाम बताना है क्या है कभी स्रोमनी है उपन्या समराथ है अनिल कभी या फिर आत्मा राम है तो दोस्तों आपको पता होगा कि जो महावीर प्रसाद दुवेदी है या फिर महावीर भगवान की बात करें तो महावीर भगवान ने आत्मा की बात करी है महावीर भगवान कह कहते हैं कि इस तरीर में कुछ नहीं रखा आत्मा का कल्यान करो आत्मा का कल्यान करो तो महावीर पर साथ दुबेदी का उपनाम क्या होगा आत्मा राम क्यूंकि महावीर ने कहा है कि आत्मा का कल्यान करो इसलिए आत्मा राम यानी डी नम्मर आपका बिल्को सही हो जाएगा अब दोस्तो एक चेलेंज प्रसन है जिसका उत्तर आपको बताना है यामा किसकी रचना है यामा किसकी रचना है रामधारी से दिनकर की महादेवी बर्मा की सुमित्रा नंदन पंत की या फिर अग्ये की तो चार विकल्प है यामा बताना है किसकी रचना है चेलेंज प्रसन ह ठीके और अगर आपको रामधारी से दिनकर की कोई रचना पता है तो लिखे महादेवी बर्मा की है तो लिखे सुमित्रा नंदन पंति की है तो लिखे अग्ये की है तो लिखे सबी लोग कमेंट में जरूर बताना अपनी उपस्तिती जरूर बताना है और दोस्तो ये WhatsApp नमबर दिया है, WhatsApp नमबर उस पर आपको क्या करना है, contact करना है, इस पर WhatsApp नमबर पर आपको क्या करना है, message करना है, आपको तरंतर लिंक के मिल जाएगी, ठीके, और वीडियो को सभी लोग लाइक करके, share करें, subscribe करें, bell icon को दवाएं, और आज की वीडियो के ल झाल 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